एक और स्पेस जहां पर आपने थोड़े कॉंट्रा लॉंक्स लिए थे हैं यहां पर कोई स्टॉक्स है क्या अभी इस लेवल पर बाइ करने के लिए नए अनो डिप्स की ही कहानी है यह सब देखिए उत्तेजना जो है वो किसी भी निवेशक या ट्रेडर के लिए सबसे घात में और चड़ जाता है तो हमें अपनी तेजना को रूखना है नीचे मिलेगा तो लेंगे अपनी एवरेज को खराब नहीं करना है निवेशक यह हम केमिकल्स में हम ट्रेडर्स नहीं हैं केमिकल्स में एक आखरी स्वाक जिस पर आपकी राय चाहूंगा सुशील जी यह पिडिलाइट पर आपकी रीडिंग क्या है 32 सुनों पर जिस वक्त मैं आपसे बात कर रहा हूं यह अपने करियर हाई पर आकर ट्रेड कर रहा है एशन पेंस या फिर पिडिलाइट यह जो टेंप्रेरी फेज आया है क्रूड में यह जो सॉफ्टनेस का उसका पूरा आइधिंग इनुने लुफ्ट उठाया है पिछले तीन चाह दिन में कोई सीरियस आपको यहाँ पर ट्रेडिंग स्विंग नजर आ रहा है क्या जिसको आप कैप्चर करना चाहिए पिडिलाइट की चार्ट मैं अनुरोज करूँगा पी सीर क्रिपिया दिखा दे तो हम पिडिलाइट को 200 में लेके 31 32 में निकलेंगे हमारे गोल पूरे हो गए यहाँ पर जो भी पैटर्न से पिडिलाइट देखे ट्रेडिंग का स्टॉक नहीं बहुत सारे स्टॉक ऐसे हैं एफेंड हो गए जस्ट बिकोज वो एफेंड हो में लोग उसमें ट्रेडिंग कर लेते हैं इन में जो चाल भी आती है उसमें बहुत नॉइस बरी होती है कितना जिगीर जिगीर करके चलता है ट्रेडिंग कर रहें के लिए आपको चीज़ी लखीर की चाल वरना इन नॉइस आपके सौने कटवा देती है हम पिडिलाइट में कभी ट्रेडिंग नहीं करेंगे आट मों स्पेकुलेशन करेंगे वो स्पेकुलेटिव राइड हमारी कम्प्लीट हो गई लोवर टॉप बन रहा है अब जैसे इस ट्रेंड लाइन को तोड़ेगा तो बहादूर व्यक्ति इसको जाके शॉट करते हम न निवेश करने के लिए भी कॉंटिटी रीजनेबल रखिये तो आप नॉइजी स्टॉक को राइड करेंगे पर इसाब से प्रेडिलाइट की चाल पूरी है अब हम इसमें कुछ नहीं करेंगे